नमस्कार, Punjab Kesari देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ गीतांजलि। मणिपुर में हो रही हिंसा को अब तीन महीने पूरे होने वाले हैं। विपक्ष लगातार केंद्र सरकार पर हमलावर है और सरकार से मणिपुर को लेकर जवाब मांग रहा है। इसी क्रम में Indian National Development Inclusive Alliance के सांसदों का एक प्रतिनिधि मंडल मणिपुर जा रहा है। जी हां, इस प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कर रहे सांसद गौरव गोगोई ने कहा कि केंद्र सरकार शायद मणिपुर को भूल गई है, लेकिन हम नहीं भूले, इसलिए हम पीड़ितों के बीच जा रहे हैं। उन्होंने कहा, ये सही है कि हिंसा प्रभावित जगहों पर जाना हमारे लिए मुश्किल है, लेकिन हम राज्य में जारी हिंसा से प्रभावित लोगों से मुलाकात कर राहत कैंप में जाकर उनसे मुलाकात करेंगे। हम ये देखेंगे कि हिंसा से प्रभावित हुए लोगों के लिए सरकार आखिर क्या कर रही है, सरकार ने अब तक उनके लिए क्या किया है। हम संसद में मणिपुर के लोगों की बात रख सकें, इसीलिए हम वहां जा रहे हैं और हालात को देखेंगे। मणिपुर जाने से पहले विपक्षी दलों के सांसदों ने बयान भी दिया। लोकसभा में नेता विपक्ष और कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि हम लोग मणिपुर का दुख और पीड़ा जानने जा रहे हैं। मणिपुर का मुद्दा गंभीर होता जा रहा है। मणिपुर में जातीय दंगा हो रहा है, दूसरे राज्य भी इसमें शामिल हैं। सरकार मणिपुर को लेकर सीरियस है या नहीं, ये भी समझ नहीं आ रहा। मुझे लगता है कि बहुत जगह हम लोगों को जाने भी नहीं दिया जाएगा। सरकार मणिपुर पर बहुत कुछ छुपा रही है। जहां फिलहाल मणिपुर के दौरे पर विपक्षी गठबंधन INDIA के कुल 21 सांसद जा रहे हैं, जिनमें से कांग्रेस के चार सांसद, जेडीयू के दो सांसद, टीएमसी का एक सांसद, डीएमके के एक सांसद, आरएलडी के एक सांसद, शिवसेना का एक सांसद, आप से एक सांसद, इसके अलावा दूसरे विपक्षी दलों के 10 और सांसद डेलीगेशन का हिस्सा होंगे।